To BeinG Teacher, I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। बिहार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड जो जीएस का पार्ट है उसको इस वीडियो में हम कराएंगे। इसमें आपके 40 क्वेश्चंस हैं, जिसमें कि मैथ के क्वेश्चंस मैंने स्किप कर दिए हैं, वो आप लोग अपने हिसाब से कर लीजिएगा। तो इसमें आपके 33 के राउंड में क्वेश्चंस आप हम लोग डिस्कस करेंगे। उसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट क्वेश्चंस हैं, जो करंट में एक तरीके से कह सकते हैं कि प्रैक्टिस सेट है, उसको हम डिस्कस करेंगे। ओके, और साथ ही साथ इसमें कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मैंने डाले हुए हैं, तो आप लोगों को ये सारे क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आपको ये बताना है कि आपने कितने क्वेश्चंस सही किए हैं। ओके, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। और इन क्वेश्चंस को मैं ऐसे डिस्कस करूंगा कि इन क्वेश्चंस से अगर एक भी दो क्वेश्चंस जो भी आते हैं आप कभी नहीं बोलेंगे लाइफ में। ओके, चलिए यहाँ पे सबसे पहला हमारा क्वेश्चन क्या है कि केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की सीमा भारत के किस राज्य में लगती है। देख लेते हैं मैप में कि कहाँ पे लद्दाख है। तो यहाँ पे हम मैप देखते हैं। मैप में यहाँ पे सबसे पहले हम एक पूरा ओवरव्यू देख लेते हैं कि कहाँ पे कौन सा स्टेट है। सबसे पहले हम नॉर्थ में बात करते हैं। पहले हम लद्दाख को देख लेते हैं। यहाँ पे जम्मू कश्मीर से जुड़ा हुआ है, हिमाचल प्रदेश से जुड़ा हुआ है, लेकिन बेसिकली दो ही स्टेट पूछे जाते हैं, लद्दाख और जम्मू कश्मीर। तो यहाँ पे जम्मू कश्मीर किन स्टेट से जुड़ा हुआ है? पहली बात तो हिमाचल प्रदेश से, दूसरा लद्दाख से और तीसरा किससे? पंजाब से। तो हम अपने क्वेश्चन पे चलते हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मैप एक देख लेते हैं कि मैप में पूरा एक क्या है, कौन सा स्टेट कहाँ पे है। सबसे पहले हम साउथ से स्टार्ट करते हैं। साउथ में देख लेते हैं, ये केरला है और ये तमिलनाडु है। तमिलनाडु की जो सीमा है वो केरला, बेंगलोर, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश से लगती है। कर्नाटका जो है वो महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से लगता है, और नीचे जो दो स्टेट हैं केरला और तमिलनाडु से भी लगता है और गोवा से भी लगता है। तो यहाँ पे साउथ में हमने देख लिया। उसके बाद हम यहाँ पे बात करें छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ का उड़ीसा से लगता है और एमपी से लगता है, और देखिए यहाँ पे ये यूपी से भी लगता है और तेलंगाना से लगता है और महाराष्ट्र से भी लगता है। फिर हम आते हैं अपना यहाँ पे यूपी बिहार वाले साइड में। देखिए यूपी जो है इसका स्टेट लगता है, ये दिल्ली से भी अटैच्ड है, ये राजस्थान से भी है, ये एमपी से भी है, ये छत्तीसगढ़ से भी है, ये पटना बिहार से भी है, और ये उत्तराखंड से है, ये जो है हिमाचल प्रदेश से भी थोड़ा सा टच करता है। ओके, तो ये स्टेट यूपी वाला जो है ये काफ़ी उससे टच करता है। लेकिन अब हम बिहार की बात करें तो बिहार इधर यूपी से टच करता है, उसके बाद में यहाँ पे नीचे आप देख लीजिए तो झारखंड से एंड यहाँ पे वेस्ट बंगाल से। वेस्ट बंगाल जो ये कॉरिडोर है ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 22 मीटर की चौड़ाई है इसकी, आप देख सकते हैं यहाँ से जो चौड़ाई है इसकी इधर ये ये 22 किलोमीटर्स की जो है, 22 मीटर नहीं है, 22 किलोमीटर है। ओके, तो इसकी ये चौड़ाई, इसको हम चिकन नेक भी कहते हैं। अब आते हैं नॉर्थ ईस्ट साइड में, तो यहाँ पे ये भूटान है, ये एक देश है, ये अरुणाचल प्रदेश है जिसकी सीमा चीन से लगती है, आसाम है, मेघालय है, नागालैंड है, मणिपुर है और मिजोरम है। ये यहाँ पे त्रिपुरा है जिसकी सीमा बांग्लादेश से लगती है। ओके, और जो नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम और साथ ही साथ में अरुणाचल प्रदेश, इनकी सीमा किससे लगती है? म्यांमार से लगती है। ठीक है, अब यहाँ पे ये सिक्किम है। ठीक है, ये सिक्किम है बिल्कुल बॉर्डर पे, जो कि नेपाल से भी है और भूटान से भी जुड़ा हुआ है। तो ये सब चीज़ें आप लोगों ने एक पूरा सा ओवरव्यू देख। तो हमारा क्वेश्चन क्या था कि केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की जो सीमा है भारत के किस राज्य में लगती है? प्रदेश से।
क्यों? क्योंकि मैंने आपको अभी दिखाया है, उसी के जस्ट नीचे हिमाचल प्रदेश है और हिमाचल प्रदेश के नीचे जो है वो उत्तराखंड है। पंजाब यहाँ पे है तो पंजाब से भी नहीं लगती, क्योंकि ऊपर जम्मू कश्मीर यहाँ पे पड़ जाता था और यहाँ पे लद्दाख था और नीचे हिमाचल प्रदेश था, तो ये यहीं पे ब्लॉक कर देता था, तो इससे नीचे उत्तराखंड और पंजाब से ये नहीं लगेगी। तो यहाँ पे सिंपल सा आपका राइट आंसर क्या है, Himachal Pradesh. Okay, next question है हमारा कि सीमा म्यांमार के साथ में सीमा बनाने वाले भारतीय राज्यों की स्थिति उत्तर से दक्षिण के क्रम में सही क्रम में निम्नांकित करिए। तो चलिए हम देखते हैं मैप में ही चल के। तो हमको उत्तर से दक्षिण क्रम में बताना है। यहाँ पे आप देख लीजिए उत्तर से दक्षिण क्रम में, मतलब सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद नागालैंड, फिर मणिपुर और फिर मिजोरम। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये आपका उत्तर से दक्षिण के क्रम में हो जाएगा। राइट आंसर यहाँ पे आपका रहेगा सी, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। ओके, खरकई नदी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? जो खरकई नदी है वो निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा स्वर्ण रेखा की। नेक्स्ट है पवना नदी परियोजना किस राज्य में है? जो पवना नदी परियोजना है वो किस राज्य में यहाँ पे है? महाराष्ट्र के राज्य, महाराष्ट्र राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना, जो खनिज हैं वो किस खान में पाए जाते हैं? तो यहाँ पे हमको इसका राइट आंसर देखना है। तो यहाँ पे ए का क्या राइट आंसर रहेगा आप बताइए। देखिए आपको इसमें नीचे बताना भी कमेंट करके कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए हैं, तो इसीलिए आपको मन में फटाफट आंसर भी देने हैं कि इसमें कौन सा आंसर राइट रहेगा। ठीक है, यहाँ पे ए बी सी डी आपके चार ऑप्शन दिए हैं, यहाँ पे आप देख लीजिए। तो यहाँ पे ठीक है, मैं बता रहा हूँ, आप लोगों ने बता दिया होगा कि जस्ता का क्या रहेगा, जावर। ठीक है, जो जस्ता है वो कहाँ पर पाई जाती है, जावर में। स्वर्ण जो है वो कहाँ पाया जाता है, हट्टी में। ठीक है, हट्टी की जो खान है वहाँ पे स्वर्ण पाया जाता है। क्रोमाइट कहाँ पाया जाता है, तो क्रोमाइट जो है वो कहाँ पाया जाता है, सुकिंदा में। क्रोमाइट सुकिंदा में पाया जाता है। और पायराइट, पायराइट जो कहाँ पाया जाता है वो आम अमझोर में, पायराइट अमझोर में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि छत्तीसगढ़ की सीमा निम्नलिखित राज्यों में किसके साथ उभयनिष्ठ है, मतलब किसके साथ में जो छत्तीसगढ़ की सीमा है वो उभयनिष्ठ है। ओके, आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक। देखिए छत्तीसगढ़ की सीमा जो है वो आपको मैं मैप में ही दिखा देता हूँ जिससे आपको याद रहता है। देखिए छत्तीसगढ़ की सीमा कहाँ कहाँ से लगती है। ये छत्तीसगढ़ है, इसकी सीमा आपकी यूपी से लगती है, भोपाल से लगती है, मध्य प्रदेश से मतलब लगती है, उड़ीसा से लगती है, तेलंगाना से लगती है, महाराष्ट्र से लगती है। ओके, और यहाँ पे ये आंध्र प्रदेश से भी लगती है और झारखंड से तो लगती ही है और बिहार से नहीं लगती है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, कि छत्तीसगढ़ पूछे तो उसकी जो बॉर्डर है वो बिहार से टच नहीं होती है, झारखंड की टच होती है जिसकी रांची है, छत्तीसगढ़ की टच नहीं होती है। ओके, तो चलिए अपने वापस क्वेश्चन पे। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त में से एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित सूची जो है उसमें आपको सही उत्तर चुनना है। तो बीरहोर, भूटिया, टोडा, सेंटलीज जो जनजातियां हैं कहाँ पाई जाती हैं? तो सेंटलीज आपने सुना सुना सा हो सकता है आपको लग रहा हो, तो यहाँ पे आप आंसर देख देख के बता सकते हैं कि यहाँ पे कौन सा आपका सही आंसर है। आपको दो सेकंड, तीन, पाँच सेकंड चलिए मैं दे देता हूँ।
कि जो बीरहोर है वो कहाँ पाई जाती है? वो झारखंड में पाई जाती है। भूटिया कहाँ पाई जाती है? वो पाई जाती है सिक्किम में। टोडा जनजाति कहाँ पाई जाती है? पाई जाती है तमिलनाडु में। और सेंटली जनजाति कहाँ पाई जाती है? वो अंडमान निकोबार में। ओके, तो यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ए। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा निम्नलिखित में से कहाँ पे है? तो आपके पास पाँच सेकंड है, आपको आंसर इसमें बताना है। भुवनेश्वर, हैदराबाद, नागपुर, उपयुक्त में से एक से अधिक और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नागपुर। ओके, यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा नागपुर। ओके, अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। व्हीलर द्वीप का नाम किस वर्ष डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वीप दिया गया? जो व्हीलर द्वीप द्वीप है उसका नाम जो है वो डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वीप किस वर्ष उसका नाम दिया गया है? चलिए बताइए, आपके पास पाँच सेकंड है, तो बताइए आपका राइट आंसर क्या है। यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा कि चार सितंबर 2015 को जो व्हीलर द्वीप है जो कि उड़ीसा में है उसका नाम डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वीप रख दिया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मद्रास महाजन सभा की स्थापना कब हुई थी? जो मद्रास महाजन सभा है उसकी स्थापना कब हुई थी? 1884 में, 1880 में, या फिर 1878 में, या फिर डी या फिर ई। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा 1884 में मद्रास महाजन सभा की स्थापना हुई थी। अंग्रेजों ने मद्रास का पट्टा कहाँ के शासक से प्राप्त किया था? देखिए बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, क्वेश्चंस बहुत हार्ड नहीं है, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस को अच्छे से समझना है कि अंग्रेजों ने मद्रास का पट्टा कहाँ के शासक से प्राप्त किया था? चंद्रगिरी, मैसूर, कर्नाटका या फिर डी या फिर ई। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चंद्रगिरी से। ओके, नेक्स्ट है कि बंगाल में निम्नलिखित फैक्ट्रियों में कौन पुर्तगालियों द्वारा स्थापित की गई थी? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा बताइए? श्रीरामपुर में, चिंसुरा में, हुगली में, कहाँ पे स्थापित की गई थी? तो यहाँ पे हुगली में स्थापित की गई थी, बंगाल की हुगली में स्थापित की गई थी। राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित प्रथम संस्था निम्नलिखित में से कौन थी? राजा राम मोहन के द्वारा कौन सी संस्था थी जो स्थापित की गई थी? यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आत्मीय सभा। ओके, आत्मीय सभा राजा राम मोहन राय के द्वारा स्थापित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित नेताओं में किसने क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत समाज की स्थापना की? किसने अभिनव भारत समाज की स्थापना की है? देखिए जो पुराने क्वेश्चंस हैं उनको तो हमने आपको रिवीजन करा दिया है, लेकिन इस बार हमने नए क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि देखिए हमको ना जिस तरीके से पिछले बार के क्वेश्चन आए थे वही क्वेश्चन आपको इसमें देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विनायक दामोदर सावरकर, इन्होंने अभिनव भारत समाज की स्थापना की थी। नेक्स्ट है कि संविधान को 26 जनवरी लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया क्योंकि 26 जनवरी को क्यों लागू किया गया? 26 जनवरी को लागू क्यों किया गया? क्योंकि कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 ईस्वी में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। 26 जनवरी 1930 को कांग्रेस ने इसी तिथि को 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। तो इसी दिन क्या हुआ था, 26 जनवरी को मतलब जो संविधान था, गणतंत्र दिवस जिसे हम कहते हैं, उस दिन उसको संविधान लागू उसी दिन किया गया था। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो यहाँ पे आपका राइट क्या हो जाएगा? विंस्टन चर्चिल। ओके, विंस्टन जो चर्चिल थे वो द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। ब्रिटिश सरकार ने सैडलर विश्वविद्यालय आयोग, ब्रिटिश सरकार ने सैडलर विश्वविद्यालय आयोग जो है उसकी नियुक्ति कब करी थी? बताइए आपका राइट आंसर क्या है यहाँ पे? 1919, 1917 या 1921। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1917।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस देसी रियासत का विलय भारत में जनमत संग्रह द्वारा किया गया था? किस देसी रियासत का जो विलय है जनमत संग्रह द्वारा जो है वो किया गया था? चलिए बताइए आपका आंसर क्या है यहाँ पे। ठीक है, जूनागढ़ जो है वो आपका राइट आंसर है। जूनागढ़ को जनमत संग्रहालय के द्वारा, क्योंकि देखिए जितनी भी रियासतें थीं उन सभी को भारत में शामिल कर लिया गया था, सिर्फ जो जूनागढ़ रियासत थी उसको जनमत संग्रह के द्वारा शामिल किया गया था, और जो हैदराबाद की रियासत थी उसको आर्मी के द्वारा, उसको मतलब फोर्सफुली भारत में शामिल किया गया था। फिर 1949 जो है, 49 क्वेश्चन जो है इसका राइट आंसर क्या होगा, चलिए बताइए। विधान परिषद मतलब लेजिस्लेटिव काउंसिल के संबंध में सही तथ्य, तथ्यों की पहचान करें। पहला है आपका, विधान परिषद सर्वप्रथम 1935 के भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत लाया गया। किसी राज्य से इसे समाप्त किया जा सकता है। इसकी कुल सदस्य संख्या संबंधित विधानसभा की कुल सदस्य संख्या की एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकती है। तो आपका राइट आंसर इसमें क्या होगा? आपके ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल एक और दो, केवल एक और तीन। तो चलिए बताइए इसमें राइट आंसर आपका क्या होगा। देखिए उपयुक्त में से एक से अधिक, ओके, यहाँ क्योंकि यहाँ पे आपके तीनों ऑप्शंस जो हैं वो सही हैं, ओके, तो इसीलिए यहाँ पे आपका उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा। विधान परिषद 1935 में भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत लाया गया था। किसी राज्य से इसे समाप्त किया जा सकता है, किसी भी राज्य से। इसकी कुल सदस्य संख्या जो है वो कुल सदस्य जो विधानसभा है उसकी कुल सदस्य की वन बटे थर्ड होती है, ओके। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है कि स्टेट ड्यूटी है के अर्थ के लिए निम्नलिखित में से कौन विकल्प सही है। यहाँ पे स्टेट ड्यूटी के लिए कौन विकल्प सही है, तो आप अपना राइट आंसर बता दीजिएगा। यहाँ पे आपका कौन सा राइट आंसर है। हाँ, वीडियो को पॉज करके आप उसका आंसर पहले देख लिया करिए, क्योंकि मैं अगर टाइम देता रहूँगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा, ओके। बस क्वेश्चन पढ़ूंगा और मैं उसका तुरंत आंसर बताऊंगा, ओके। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा किसी व्यक्ति की मृत्यु के बाद उसके संपत्ति हस्तांतरण पर लगने वाला टैक्स, उसको हम क्या कहते हैं, स्टेट ड्यूटी कहते हैं। कौन सी मृदा संरक्षण की एक विधि है? मृदा संरक्षण की विधि कौन सी है? तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन हो जाएगा कैनोपी, ओके। इंग्लिश में कैनोपी कहते हैं और हिंदी में छाद कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि किसी व्यक्ति का द्रव्यमान पृथ्वी की सतह पर 60 किलोग्राम है तो चंद्रमा की सतह पर उस व्यक्ति का द्रव्यमान कितना होगा? ओके, चंद्रमा की सतह पर उस व्यक्ति का द्रव्यमान कितना होगा? चलिए बताइए, आप लोग जो होशियार हैं उसका आंसर जानते होंगे। यहाँ पे आपका राइट आंसर है उपयुक्त में से कोई नहीं, जीरो किलोग्राम नहीं, थ्री सिक्सटी किलोग्राम नहीं, दस किलोग्राम नहीं, उपयुक्त में से एक किलोग्राम नहीं, ठीक है। देखिए जहाँ तक मुझे याद है, मुझे मैं श्योर नहीं हूँ, बट I think चंद्रमा पर जो भार होता है वो व्यक्ति के वन बाई सिक्स का भार हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जहाँ तक मुझे अंदाज़ा है आपका जो वहाँ पे भार होगा वो छः किलोग्राम होगा, ठीक है। वहाँ पे आपका भार क्या रहेगा, सिक्स किलोग्राम वहाँ पे रहेगा। अगर मैं सही हूँ तो प्लीज़ बताइएगा, अगर मैं गलत हूँ तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी बेंजीन अणु की सही संरचना है? बेंजीन अणु की कौन सी सही संरचना है? यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है, ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कौन सा हाइड्रोकार्बन समूह C two H two N के सामान्य सूत्र का अनुसरण करता है? तो यहाँ पे आपका एल्कीन, जो एल्कीन है ये H two C C two C N H two N के सामान्य सूत्र का अनुसरण करता है।
समान जीवों का एक समूह जो आनुवांशिक रूप से विशिष्ट एवं प्रजननात्मक रूप से विलगित होते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे हम क्या कहते हैं यहाँ पे? जाति कहते हैं। क्या कहते हैं? जाति कहते हैं। तो मतलब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कास्ट। सिल्वर ब्रोमाइड एवं सिल्वर और ब्रोमीन में टूटना का एक उदाहरण है सिल्वर ब्रोमाइड। देखिए जीएस के क्वेश्चन है, जीएस के क्वेश्चन में साइंस आती है और आप लोगों को मैंने प्रीवियस क्वेश्चन पेपर डिस्कस किया था, अगर आपने वो नहीं देखे हैं प्रीवियस क्वेश्चन पेपर तो आप उनको देख लीजिए, क्योंकि प्रीवियस क्वेश्चन पेपर बहुत ज़रूरी है देखना, उसके बाद में ही आप इसकी पढ़ाई करिए। तो कौन सा राइट आंसर हो जाएगा आपका इसका? अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। जो ये सिल्वर ब्रोमाइड का जब सिल्वर और ब्रोमीन में टूटता है तो उसको क्या कहते हैं हम? अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पे कॉर्निया और रेटिना शरीर के किस अंग में पाए जाते हैं? तो वो तो आंख में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन ऑक्सीजन युक्त और ऑक्सीजन रहित रक्त के मिश्रण के प्रभाव को प्रवाह को सहन कर सकता है? तो ऑक्सीजन युक्त और ऑक्सीजन रहित रक्त के मिश्रण के प्रवाह को सहन कर सकता है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा बताइए, कौन सहन कर सकता है? मेढक। ओके, आपका जो फ्रॉग है वो सहन कर सकता है। जुलाई 2023 में लंदन में आयोजित विंबलडन 2023 में किस खिलाड़ी ने पुरुष एकल का खिताब जीता है? किस खिलाड़ी ने पुरुष एकल का खिताब जीता है? चलिए बताइए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसमें से आपको कौन सा लग रहा है बताइए। ठीक है, मैं बता देता हूँ। कार्लोस अल्कराज ने 2023 में जो विंबलडन आयोजित हुआ था जुलाई 2023 में लंदन में, टेनिस का ये प्लेयर होते हैं, टेनिस खिलाड़ी जो हैं, इन्होंने कार्लोस अल्कराज ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 23 अगस्त 2023 को लॉन्च चंद्रमा चंद्रयान थ्री के लैंडिंग साइट का नाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इसरो की टीम को संबोधित करने के लिए क्या रखा है? देखिए, जहाँ पे चंद्रमा का जो यान है वो लैंड हुआ था ना, उस जगह का नाम क्या है, बस ये बता दीजिए। आपके ऑप्शन आप देख सकते हैं, तिरंगा, विष्णु शक्ति, शिव शक्ति और बी, टी और ए। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? शिव शक्ति। शिव शक्ति पॉइंट हम उसको कहते हैं जहाँ पे चंद्रमा का जो चंद्रयान है, चंद्रमा पे जो चंद्रयान है वो लैंड हुआ था। ओके, नेक्स्ट है कि 17 अगस्त 2023 को कहाँ से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा आईएनएस विंध्यगिरि का उद्घाटन किया गया? तो आईएनएस विंध्यगिरि का उद्घाटन पहली बात तो प्रेसिडेंट ने किया है और 17 अगस्त 2023 को किया है, 17 अगस्त 2023 को किया और कहाँ पे किया गया है? कोलकाता में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश के किस देश ने पहले वैश्विक बौद्ध सम्मेलन की मेजबानी की? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, मान के चलो हो सकता है आ जाए, ठीक है, आपको ध्यान रखना है, हो सकता है ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए। ओके, ये अभी प्रॉब्लम होनी है, हमको समझ में नहीं आ रहा है। हम्म, भारत आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे कि किस देश ने की है, तो भारत ने की है। ओके, चलिए फोर्टी क्वेश्चन आपके जल्दी आएंगे और मैं अब इस सीरीज को कंटिन्यू जितने हो सकेंगे मैं उतने क्वेश्चन आपके करवा सकूंगा। ओके, चलिए ध्यान रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।